Hello friends, आज मैं बनाऊँगी मूंगफली की chikki. तो chikki बनाना बहुत ही आसान है। कुरकुरी, करारी सी, क्रिस्पी सी आपकी chikki बनकर अच्छे से तैयार हो जाने के लिए सबसे पहले मैं ले रही हूँ मूंगफली। मूंगफली को मैंने साफ़ करके एक पैन में रख लिया है और इसको मैं चढ़ा दूँगी अब चूल्हे पर। इसको मैं 15 से 20 मिनट के लिए रोस्ट कर लूँगी। देखिए, अच्छे से धीमी आंच पर रोस्ट करूँगी इसको। इसके सारे छिलकों को मैं मुझे निकालना है तो इसके लिए अच्छे से रोस्ट होना ज़रूरी है। तो सारे मैं मूंगफली को इधर साइड में रखूँगी ठंडा होने के लिए। और अब क्या करेंगे कि इसी पैन में ले रही हूँ गुड़। तो मैं गुड़ ले रही हूँ डेढ़ कटोरी। मैंने गुड़ को ले लिया है, इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी। चार चम्मच के करीब में मैं पानी डाल रही हूँ। पानी ज़्यादा ना डालें, थोड़ा सा ही डाल के इसको मेल्ट होने के लिए छोड़ दें। इधर मैंने मूंगफली को ठंडा करके और किचन टॉवल पर मैंने इसको पलट दिया है और एक लकड़ी के पाटे के सहायता से सारे जो इसके छिलके हैं धीरे धीरे मैं प्रेस करते हुए सारे छिलकों को निकाल लूँगी। हल्का हाथ से इसको पीट पीट कर निकालना है और ऐसे मसल मसल कर इसको अच्छे से सारे छिलकों को निकाल लें। ध्यान रहे, मूंगफली हमारी अगर ठंडी होगी तो हमारे छिलके अच्छे से निकल जाएँगे। इधर हमारी गुड़ की चाशनी भी जो है अब मेल्ट हो गई है। अब धीरे धीरे जो है इसके जो है कलर चेंज हो रहे हैं। देखिए, गुड़ की जो चाशनी है अब इसका कलर बदल रहा है। अब हमारी चाशनी भी पकने लग गई है। बीच में अब कर देंगे गैस का फ्लेम ऑफ। फिर दो मिनट बाद मैं इसको कर दूँगी ऑन। ऐसे धीरे धीरे ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके इसको पका लेना है। ध्यान रहे, गुड़ की जो चाशनी है हमारी जलनी नहीं चाहिए। इधर क्या करेंगे, एक प्लेट में दो चम्मच के करीब में मैं इसमें घी डाल दूँगी और ब्रश की सहायता से उसको ग्रीस कर दूँगी। हमारी चाशनी पकी है कि नहीं, एक स्टील की कटोरी में पानी डालकर गुड़ के कुछ ड्रॉप्स को डालकर इसको हाथ से ऐसे तोड़कर देखूँगी। अभी भी हमारी चाशनी जो है नहीं पकी है। देखिए, थोड़ी देर के लिए मैं इसको और पका लूँगी। गैस का फ्लेम अभी भी मैं मेरा ऑफ ही है। धीरे धीरे करके मैं इसको पकाती रहूँगी। अभी मैंने ऑन करके फिर से पाँच मिनट के लिए पका लिया है। फिर से मैं इसको टेस्ट करूँगी। देखिए, कुछ ड्रॉप्स को मैंने पानी में डाला है और इसको मैं अब तोड़ के दिखाऊँगी कि ये पका है कि नहीं। देखिए, पानी ठंडा है और इसको मैं अब तोड़ कर दिखाऊँगी ये हमारा गुड़ पका है या नहीं पका है। तो ये देखिए, अब ये गुड़ जो है ऐसे टूट रहा है झटके से। तो देखिए, हमारा गुड़ पककर अब तैयार है। इस स्टेज पर मैं सारी मूंगफली को इसमें डाल दूँगी। अच्छे से डालकर इसको मैं मिला लूँगी, अच्छे से मिक्स हो जाए ये।
अब मैंने घी वाले बर्तन में इसको अच्छे से पलट दिया है। पलटने के बाद एक करछी में आप घी या तेल लगाकर आप इसको चिकना कर लें और इसको अच्छे से फैला दें। और आप अपने मुताबिक इसके जितने भी जैसे भी साइज हो आप इसको उस साइज़ में कट कर लें। ध्यान रहे गरम रहे तभी काटें, ठंडा होने के बाद ये जो chikki है कट नहीं पाएगी। देखिए मैं इसको काट कर दिखा रही हूँ। देखिए क्रिस्पी सा करारी सा मूंगफली की chikki बनकर तैयार है। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thank you.